सऊदी अरब रेगिस्तान में बसा देश है जहां कोई स्थायी नदी या झरना नहीं है। देश में पानी कम मात्रा में ही उपलब्ध है और बेहद कीमती है। देश में पानी के संसाधनों को लेकर किसी तरह की बढ़ोतरी नहीं हुई है, लेकिन इसकी मांग लगातार बढ़ती जा रही है। आइए जानते हैं आखिर कैसे पानी की कमी को पूरा कर लेता है सऊदी अरब। किंगडम ने तमाम परेशानियों के बावजूद ऐसे नए नए तरीके ईजाद किए हैं जिससे वह अपने देश में पानी की मांग को पूरा कर पा रहा है। पानी से जुड़े सभी मामले जल और विद्युत मंत्रालय के हवाले हैं। सऊदी अरब में पानी का अहम स्रोत अक्विफर्स है। अक्विफर्स में अंडरग्राउंड रूप से जल का संग्रह किया जाता है। 1970 में सरकार ने अक्विफर्स पर काम शुरू किया था। इसका नतीजा ये हुआ कि देश में हजारों अक्विफर्स बनाए गए। इन्हें शहरी और कृषि दोनों ज़रूरतों में इस्तेमाल किया जाता है। देश में पानी का दूसरा अहम स्रोत समुद्र है। समुद्री पानी को पीने लायक बनाने की प्रक्रिया को डिसेलिनेशन कहते हैं। सऊदी अरब दुनिया में डिसेलिनेटेड वाटर का सबसे बड़ा स्रोत है। Saline water conversion corporation 27 desalination station को ऑपरेट करता है और इससे तीन million cubic metre potable water हर दिन निकलता है। ये प्लांट शहरों में इस्तेमाल होने वाले सत्तर फीसदी जल को उपलब्ध कराते हैं और साथ ही इंडस्ट्रीज़ के इस्तेमाल लायक पानी भी उपलब्ध कराते हैं। इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन के भी ये अहम सोर्स हैं। फिलहाल समुद्री पानी को खारेपन से मुक्त करने की तकनीक अपनाना बहुत महंगा है, अर्थात इसकी लागत एक हज़ार डॉलर प्रति एकड़ फुट आती है, जबकि साधारण तरीके से पानी के स्रोत से जल को शुद्ध बनाने की प्रक्रिया पर 200 डॉलर प्रति एकड़ फुट का खर्च आता है। डिसेलिनेशन की तकनीक धीरे धीरे उत्पन्न हो रही है। विभिन्न देशों के वैज्ञानिक इसका समाधान ढूंढने और इसे कम लागत वाला बनाने की कोशिश में जुटे हुए हैं और कीमतें कम होने भी लगी हैं। डिसेलिनेटेड पानी के सबसे अधिक उपयोगकर्ता सऊदी अरब, कुवैत, संयुक्त अरब अमीरात, कतर, बहरीन आदि हैं, जो डिसेलिनेटेड पानी का लगभग सत्तर प्रतिशत हिस्सा उपयोग कर लेते हैं, जबकि उत्तरी अफ्रीका में लीबिया और अल्जीरिया यह खपत पूरे विश्व के उत्पादन की छः प्रतिशत है। किसी जगह बाढ़ की सूरत में बांध पानी को संग्रहित करने के काम आते हैं। 200 से भी ज़्यादा बांध 16 बिलियन क्यूबिक फीट जल का संग्रह सालाना करते हैं। कुछ बेहद बड़े बांध वादी जीजान, वादी फ़ातिमा, वादी बीसा और नजरान में स्थित है। इस पानी को कृषि के लिए उपयोग में लाया जाता है। इसे लंबे फैली नहरों के जरिए देश के कोने कोने में पहुंचाया जाता है।
देश में पानी का रिसाइकल कर भी उसे बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जाता है। किंगडम की कोशिश रहती है कि कम से कम शहरी इलाकों में घरेलू इस्तेमाल के 40 फ़ीसदी पानी को रिसाइकल कर उपलब्ध कराया जाए। इसी कोशिश में रियाद, जेद्दाह और कई दूसरे बड़े इंडस्ट्रियल सेंटर्स में रिसाइकल प्लांट तैयार किए गए हैं। रिसाइकल पानी को सिंचाई और शहरी पार्कों में भी इस्तेमाल किया जाता है।